Hello guys, welcome here. जैसा कि लास्ट एपिसोड में देखा था हमने, ये लिनचैन ने चैन वुजिन को प्रपोज किया था और शादी करने के लिए पूछा था, लेकिन चैन वुजिन ये लिनचैन से इतना ज्यादा मार खा चुका था कि वो डर जाता है और उससे कुछ नहीं बोल पा रहा था। जिसको देखने के बाद में ये लिनचैन बहुत ज्यादा गुस्सा आ जाती है और बाद में उसको लात मारकर पानी में मतलब समुद्र में गिरा देती है और वहीं पे छोड़कर जाते हुए कहती है, तुम बाई जाओकिंग के साथ में जो तुम्हारा समझौता है उसको पूरा करने के बाद में मेरे सेक्ट में आना। और उसके जाने के बाद में तभी वहाँ पे सिस्टम अपेयर हो जाती है और दोस्तों बाद में हमें दिखाते हैं सिस्टम और वुजिन की आपस में बहुत ज्यादा बहस हो रही होती है। हेलो गाइस, आपका बहुत बहुत दिल से शुक्रिया कि आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब एंड लाइक किया है और प्लीज गाइस मेरा सपोर्ट करें। और जो लोग भी नए आए हैं वीडियो देखने के लिए उनसे रिक्वेस्ट करता हूं कि सब्सक्राइब एंड लाइक जरूर करिएगा। अब देखते हैं आगे। एपिसोड की शुरुआत में दिखाते हैं एक हफ्ता बीत चुका होता है और खुला आसमान दिख रहा होता है और फिर हमको दिखाते हैं चैन वुजिन एक गधे के ऊपर बैठा हुआ होता है और सूरज की तरफ अपना हाथ उठा के देखते हुए कहता है, सूरज बहुत ज्यादा तेज है आज तो, आज बहुत गर्मी। और साथ ही दोस्तों हमको दिखाते हैं कि चैन वुजिन ने गधा चलाने का एक नया उपाय बनाया होता है। वो एक डंडा बनाता है, उसके आगे गाजर लगा देता है और गधा उस गाजर के लालच में आगे बढ़ता हुआ खुशी खुशी जा रहा होता है, खा लूंगा इसको मैं। फिर दिखाते हैं हमको चैन वुजिन को जो जेड रिंग मिली होती है दोस्तों उस गुफा में मून स्प्रिंग वाटर के अंदर से, वो उसको देखते हुए गुनगुना रहा होता है, फूल मुझ पर बहुत मुस्कुराता है और देखता है कि वो जेड रिंग सूरज की रोशनी में बहुत मस्त चमक रही होती है। और गाइस कुछ समय बाद दिखाते हैं ऐसे ही गुनगुनाता हुआ वो आगे की ओर आ जाता है और हमको दिखाते हैं चैन वुजिन अपने सेक्ट में आ जाता है, क्विलिंग सेक्ट टेरिटरी, और आते हुए गुनगुनाता है और चिड़िया गुड मॉर्निंग कहती हैं। और दोस्तों सच बताएं इसके गाने बड़े अजीब रहते हैं, मुझे तो आज तक समझ में ना आए। फिर सीन चेंज हो जाता है और हमें सीन क्विलिंग सेक्ट के कोर्टयार्ड का दिखाते हैं जहाँ पे Zhao King, Qing Zhao, Gabbar, crocodile emperor सब लोग आपस में वहीं पे बैठे होते हैं और कुछ खेल रहे होते हैं। और ज़ाओ किंग गब्बर को और क्रोकोडाइल एम्परर को आपस में खेलते हुए देख रही होती है, लेकिन थोड़ा उदास होती है वो। उसको इस तरह से उदास देखने के बाद में क्विंग जाओ जाओ किंग से बोलती है, जाओ किंग यंग मास्टर ठीक हैं और उन्हें बहुत जल्दी वापस आ जाना चाहिए। फिर उसकी तरफ एक फूड को आगे बढ़ाते हुए कहती है, पहले कुछ खा लो, ठीक है, मेरी बात को सुनो। जियाओ किंग उसकी ये बात सुनने के बाद में मुंह फेर लेती है और मुंह फेरते हुए कहती है, लेकिन वह दिन जल्दी आ रहा है। और ये कहने के साथ ही उदास हो जाती है और उसकी ये बात को क्विंग जाओ सुन रही होती है। फिर दिखाते हैं वो कहती है, अगर वुजिन वापस नहीं आता है, और ये कहने के साथ ही बहुत ज्यादा उदास हो रही होती है। और गाइस जियाओ किंग ये बोल ही रही होती है, उतने में ही गब्बर वहाँ पे भौंकने लगता है तो वो लोग शॉक्ड हो जाते हैं, गब्बर को एकदम से क्या हो गया, ये इतना ज्यादा खुश क्यों हो गया है। और गाइस जैसे कि आपको मालूम ही है, कुत्तों को पहले से पता चल जाता है घर के अंदर कौन आ गया कौन नहीं आ गया। और गब्बर तो हमारा सुपर वुल्फ है तो उसको तो पहले ही पता चल जाएगा उसका मालिक आया कि नहीं आया। और हमें दिखाते हैं चैन वुजिन वहाँ पे गधे पे सवार होके आ रहा होता है और गब्बर उसकी तरफ भागता हुआ जा रहा होता है। फिर हमको दिखाते हैं गब्बर के पीछे Xiao King, King Zhao, crocodile emperor सब भाग रहे होते हैं और चैन वुजिन उनकी तरफ हाथ हिलाते हुए कहता है, हेलो मेरी क्यूटीज, तुम लोग कैसी हो? और दोस्तों आखिरकार उस गधे के मुंह में वो गाजर पहुंच जाती है, जैसा कि इसमें देख सकते हैं आप। फिर हमको दिखाते हैं कि चैन वुजिन को वापस आ जाते हुए देखकर जियाओ किंग बहुत रोने लगती है और रोने के साथ गुस्साते हुए कहती है चैन वुजिन, और ये बोलने के साथ ही चैन वुजिन की तरफ बहुत तेजी से भागते हुए जा रही होती है और चैन वुजिन भी शाहरुख खान की तरह कि, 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 किरण करते हुए अपने बाहों को फैला देता है कि आओ मेरी बाहों में समा जाओ। और ये कहने के बाद में वो अपनी आंखें बंद कर लेता है और आंखें बंद करके बाहों को फैलाते हुए कहता है तुम्हारा हैंडसम और बहादुर वुजिन वापस आ गया है। और दोस्तों हमें दिखाते हैं वहां पे एक थप्पड़ पड़ता है, बूम, और वहां पे एकदम रोशनी रोशनी चमक जाती है। और गाइस हमें अगले सीन में दिखाते हैं कि चैन वुजिन के मुंह पे उस थप्पड़ का निशान पड़ा हुआ होता है और चैन वुजिन बेचारा लड़खड़ा जाता है और लड़खड़ाते हुए सोचता है, हम्म, ये क्या हो गया यार, क्योंकि दोस्तों चैन वुजिन ने इस चीज की उम्मीद नहीं करी थी कि उसको ऐसे थप्पड़ पड़ जाएगा आते ही। वुजिन के इस तरह थप्पड़ पड़ते हुए देखकर सिस्टम बहुत ज्यादा खुश हो जाती है और हमें दिखाते हैं कि जियाओकिंग ने उसको दे थप्पड़ दे थप्पड़ और मार रही होती कि तुम बदतमीज, तुमने इतना टाइम क्यों लगा दिया। और गाइज यहीं पे रुकती नहीं है जियाओकिंग, वुजिन को दौड़ा दौड़ा के पूरे मैदान में मार रही होती है, दे लात दे घूसे, बूम बाम खूब हो रहा होता है दोस्तों, जिसको कि जियाओकिंग, गब्बर और क्रोकोडाइल एम्परर सब देख रहे होते हैं और शॉक्ड हो जाते हैं, अरे अभी तक तो इसने खाना भी नहीं खाया इसके चक्कर में, अब आती इसको पिलने लग रही है, क्या लड़की है ये। फिर हमें कुछ समय बाद का सीन दिखाते हैं, जियाओकिंग उसको मार मार के थक चुकी होती है और वुजिन के दोनों गाल लाल टमाटर जैसे हो गए होते हैं और वुजिन जियाओकिंग की तरफ देखते हुए कहता है तुम अभी भी लोगों को इतनी सॉफ्टली से क्यों मार रही हो, तुम बिल्कुल भी सुधरी नहीं हो। और दूसरी तरफ दिखाते हैं कि जियाओकिंग रो रही होती है क्योंकि वुजिन से बहुत प्यार करती है और वुजिन को छोड़ के वहां से आना नहीं मांग रही थी और वुजिन उसको इस तरह से रोते हुए देखकर उसके सर पे हाथ सहला रहा होता है, प्यार कर रहा होता है उसको। और फिर हमको दिखाते हैं कि वुजिन के पास हाथ लगाते ही जियाओकिंग बिलबिला बिलबिला के बहुत जोर जोर से रोते हुए वुजिन की छाती से चिपक जाती है क्योंकि उसको बहुत ज्यादा मिस कर रही होती है। और वुजिन उसकी इस तरह की हरकत को देखने के बाद कहता है मैं तुम्हें अब कभी नहीं छोड़ के जाऊंगा, ठीक है, ये मैं तुमसे वादा करता हूँ, प्लीज रोना बंद करो, ऐसे मत रो। फिर गाइस हमको दिखाते हैं वुजिन की ये बात बोलने के बाद में जियाओकिंग और ज्यादा गुस्सा आ जाती है और उसको मारने लगती है और खूब जोर जोर से छोटे बच्चों के तरीके हाथ मारते हुए रोने लगती है और रोते हुए कहती है मैं तुम पर विश्वास नहीं करती हूँ, तुम बदतमीज हो, तुमने इतना ज्यादा टाइम क्यों लगा दिया, सच में मैं तुम पर बिल्कुल विश्वास नहीं करती हूँ, और बहुत जोर जोर से रो रही होती है। वुजिन उसको इस तरह से रोते हुए देखकर अपने आप पे कंट्रोल नहीं कर पाता है और बाद में जियाओकिंग को प्यार से गोदी में उठा लेता है और हमको दिखाते हैं कि दोनों दोनों बहुत ब्लश कर रहे होते हैं। और वुजिन जियाओकिंग से बोलता है अच्छा ठीक है, अगर आप मुझ पर विश्वास नहीं करती हैं तो मेरे लिए बस एक ही रास्ता बचा है अब। और उसको उठाने के बाद में दोस्तों हंसते हुए वहां से जा रहा होता है और हमको दिखाते हैं कि उसको अपने कमरे की तरफ ले जा रहा होता है और दूसरी तरफ जियाओकिंग छटपटा रही होती है और चिल्ला के बोलती है हे तुम क्या करने वाले हो, तुम क्या कर रहे हो मेरे साथ में, मुझे नीचे उतारो। और दूसरी तरफ हमको दिखाते हैं किंग जाओ और क्रोकोडाइल एम्परर उनको ऐसा करते हुए देख रहे होते हैं। और गाइस किंग जाओ जब देखती है कि उसके बगल में दो छोटे बच्चे खड़े हुए हैं तो वो उन दोनों की आंखों को बंद कर देती है। और दूसरी तरफ जियाओ किंग चिल्ला के बोल रही होती है, मुझे जाने दो प्लीज वुजिन। साथ ही किंग जाओ इस तरह का सीन देखने के बाद में ब्लश कर रही होती है और ब्लश तो दोस्तों सब कर रहे होते हैं यहाँ पे। कुछ समय बाद का सीन हमें दिखाया जाता है, चैन वुजिन के पीछे सिस्टम निकल आती है और सिस्टम निकलने के बाद में चैन वुजिन से गुस्साते हुए कहती है, हे हे चैन वुजिन तुम क्या कर रहे हो। फिर सिस्टम चिल्ला के बोलती है, तुम अपनी भावनाओं को ऐसे शेयर करते हो, क्योंकि दोस्तों ये सिस्टम है उसे भी ढंग से नहीं मालूम है कैसे शेयर करा जाता है। सिस्टम की ये बात सुनने के बाद में चैन वुजिन बहुत ज्यादा स्माइल कर रहा होता है, हंस रहा होता है और हंसने के साथ ही वो अपना गेट ओपन कर देता है और गेट खोलने के साथ कहता है, ओहो चलो इसे एक साथ करते हैं। उसकी ये बात सुनने के बाद में तो सिस्टम एकदम शॉक्ड हो जाती है, क्या एक साथ करते हैं, ये क्या बोल रहा है। और फिर हमको दिखाते हैं वो अपने रूम का गेट बंद कर लेता है और अंदर से खूब आवाजें आ रही होती हैं, बूम बाम फाट फूट, अब आप आगे समझ लो। और तभी बाहर से किंग जाओ देख रही होती है और देखते हुए कहती है, यंग मास्टर आज तो बहुत जोश में लग रहे हैं, आज तो पलंग पूरा ही टूट जाएगा लग रहा है। <laughs> फिर दोस्तों दिखाते हैं रात से सुबह और सुबह से दोपहर हो जाती है क्यूलिंग सेक्ट में। फिर चैन वुजिन का गेट ओपन हो जाता है और तभी कोई बोलता है वहाँ पे सुबह दिन का सबसे इम्पोर्टेंट समय होता है और वहाँ पे चिड़ियों की आवाज आ रही होती है चहचहाने की। और गाइस हमको दिखाते हैं चैन वुजिन अंगड़ाई लेता हुआ आगे बढ़ रहा होता है और कहता है उन पूर्वजों ने मुझसे झूठ नहीं बोला वैसे। और ये बोलने के साथ ही धीरे धीरे अपने कमरे से बाहर निकल रहा होता है। और गाइस इतनी मेहनत करने के बाद जैसा कि आप देख सकते हैं चैन वुजिन कितना ज्यादा खुश है, तरोताजा हो गया एकदम। और फिर हमको दिखाते हैं उस कमरे का सीन। उस कमरे में किनारे की तरफ बेड के ऊपर कोई बोल रहा होता है, वुजिन पिछली रात आपने कहा था कि कैंगशेंग को आपने मार दिया है, फिर हम। और दोस्तों हमको दिखाते हैं जियाओकिंग की सारी की सारा गुस्सा वुजिन ने निकाल दिया होता है दिन रात मेहनत करके। और जियाओकिंग बहुत ज्यादा खुश हो जाती है और खुश होते हुए कहती है, जैसे कि आप देख सकते हैं मतलब बेड और उसकी ब्लश करने की अदाओं से समझ सकते हैं आप। और फिर कहती है जियाओकिंग, तो बाद में क्या हुआ वुजिन? जियाओकिंग की ये बात सुनने के बाद में वुजिन वहां से निकलते हुए जाते हुए कहता है, हाँ वैसे देखा जाए कहानी का अंत तो सबसे मजेदार था। हमारे पिछले इतिहास के बाद मैंने ये लिनचैन की बदतमीजी को क्षमा कर दिया है और सरासर करिश्मे का यूज करके उस पर विजय प्राप्त की है। <laughs> वुजिन की ये बात सुनने के बाद में जियाओकिंग थोड़ा सा गुस्सा आ जाती है और तभी वुजिन बोलता है, ना केवल मुझे सारा खजाना मिल गया, और साथ ही अपनी जेड डायमेंशनल रिंग को देखते हुए कहता है, लेकिन मैंने स्पिरिचुअल रून्स की एडवांस मेथड को भी सीखा, रून अरे को। और गाइस बहुत ज्यादा खुश होता है इन सब चीजों को बताने के बाद में। फिर ये कहने के बाद में चैन वुजिन अपने हाथ में अपनी स्पिरिचुअल पावर के साथ एक बुक निकाल लेता है और उस बुक का नाम फाइव एलिमेंटल सर्कल होता है। और उस बुक को निकालने के बाद कहता है, मुझे बहुत सही चीज मिली है, मुझे मेरी स्किल को गोल्ड को रिल्म में पहुंचाना है। और फिर हमें दिखाते हैं उस बुक को निकालने के बाद में फिर से वो अंदर रख लेता है और अंदर निकालने के बाद में अपनी मुट्ठी को जोर से बंद करते हुए हंसते हुए कहता है, मैं कल अपना कोर बनाना शुरू कर दूंगा। <laughs> वुजिन की ये सारी बातें सुनने के बाद में जियाओकिंग उदास होकर थोड़ा सा वहां बैठ जाती है और बैठने के बाद बोलती है, लेकिन आज इसके बारे में क्या है, आज क्यों नहीं? जियाओकिंग ने ये बात बोला ही होता है, तभी उतने में चैन वुजिन वो गेट को बंद कर देता है। आइए थोड़ी देर के लिए स्नूस करें। <laughs> और वुजिन की ये बात सुनने के बाद में दोस्तों जियाओकिंग बहुत ज्यादा गुस्सा आ जाती है और अंदर चिल्लाते बोलती है, वहां नहीं, रहन दो, वहां नहीं करना है, प्लीज वुजिन उस जगह पे मत करो। <laughs> देख रहे हैं दोस्तों फिर शुरू हो गया, मतलब बाहर निकला, हवा खाई, दोबारा कमरे के अंदर। इसे बोलते हैं spiritual power. Hello guys, I hope कि आपका एपिसोड देखने में बहुत मजा आया होगा और मुझे भी बहुत मजा आया एक्सप्लेन करने में। और प्लीज गाइस मेरा सपोर्ट करें, आपके सपोर्ट की बहुत जरूरत है। और आपने यहाँ तक अगर वीडियो देख ली है तो प्लीज सब्सक्राइब एंड लाइक जरूर करके जाइएगा, क्योंकि वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है। Thank you for watching my video, love you all.